नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। सियासत में कहा जाता है कि कोई किसी का सगा दोस्त नहीं रहता और कोई किसी का चिरस्थायी प्रतिद्वंदी नहीं रहता। इतना ही नहीं, जो जिनके आज साथ हैं वे कल उनसे अलग हो जाते हैं और परसों फिर से उनसे ही गले बहियां कर लेते हैं। कुछ ऐसी ही स्थिति अब नीतीश कुमार और Upendra Kushwaha को लेकर देखने को मिल रही है। दरअसल नीतीश कुमार के पिछले वर्ष अगस्त 2022 में एनडीए छोड़ करके जब उन्होंने महागठबंधन का दामन थामा, यानी कि राजद और कांग्रेस के साथ मिलकर के bihar में सरकार बना ली, तो उनसे उनके खासम खास Upendra Kushwaha नाराज हो गए थे। और Upendra Kushwaha ने जो अपने दल का विलय भी जदयू में कर चुके थे, उन्होंने नीतीश का दामन छोड़ दिया और एक अलग राजनीतिक दल का गठन कर लिया। इन सब के बीच जब पिछले दिनों नीतीश कुमार ने जी ट्वेंटी सम्मेलन को लेकर के राष्ट्रपति के द्वारा दिल्ली में राज्य एक रात्रि भोज का आयोजन किया गया था, तो उसमें नीतीश कुमार को आमंत्रण मिला था। नीतीश उस रात्रि भोज में गए थे और नीतीश कुमार के उस रात्रि भोज में जाने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जब उनकी कई तस्वीरें सामने आई, इतना ही नहीं, भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं के साथ नीतीश की तस्वीर सामने आई, तो इन सबको लेकर के अलग किस्म की कयासबाजी लगाई जाने लगी कि क्या नीतीश और भाजपा के बीच में फिर से दूरियां जो है वो दूरियां कम हो रही हैं, क्या नीतीश फिर से कुछ ऐसा निर्णय ले सकते हैं जिससे हर कोई अचंभित हो सकता है। तो इन्हीं सवालों को लेकर के जब Upendra Kushwaha के सामने ये बातें रखी गई तो Upendra Kushwaha ने जो अब बातें कही हैं वह नीतीश और Upendra Kushwaha के लिए कुछ कुछ यू टर्न वाली स्थिति दिख रही है। दरअसल Upendra Kushwaha औरंगाबाद गए थे और औरंगाबाद में उनसे यही पूछा गया था कि क्या अगर नीतीश कुमार अगले लोकसभा चुनाव के पहले एनडीए में आ जाते हैं तो आपको कोई दिक्कत है, क्या आप उनके एनडीए में आने का विरोध करेंगे, क्या आप जनता दल यूनाइटेड से केवल इस नाम से अलग हो गए कि नीतीश कुमार ने लालू यादव के साथ मिलकर के bihar में सरकार बना ली, तो अगर नीतीश फिर से एनडीए में आते हैं तो आपके इस पर क्या सोचते हैं। तो Upendra Kushwaha ने इसे लेकर के भी काफ़ी एक अजीब बात कही है। दरअसल Upendra Kushwaha का कहना है कि नीतीश कुमार तो भले आदमी हैं, नीतीश कुमार से उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि अब तक जो Upendra Kushwaha नीतीश कुमार के ऊपर लगातार हमलावर थे, उनका यह बयान अपने आप में काफ़ी आश्चर्यचकित भी करता है कि उन्होंने कहा है कि नीतीश कुमार से उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, नीतीश कुमार को उन्होंने भला आदमी बताया है, लेकिन एनडीए में आने पर उनकी क्या प्रतिक्रिया रहेगी इसे लेकर के उन्होंने गोल मटोल ही जवाब दिया।
यानी कि नीतीश कुमार को लेकर के एक अलग किस्म की खिचड़ी एनडीए के भीतर पकने वाली जो बातें कही जा रही हैं, उस पर अगर अब Upendra Kushwaha के इन बयानों पर भी गौर करें तो वह भी एक अलग किस्म का संकेत है कि जो कुशवाहा अब तक नीतीश कुमार को लेकर के आग बबूला रहते थे, Upendra Kushwaha जो नीतीश कुमार पर लगातार हमलावर रहते थे, अब उन्होंने कहा है कि Upendra Kushwaha जो नीतीश कुमार के लिए कि हाँ जी हाँ, हमें नीतीश कुमार से कोई दिक्कत नहीं है। तो देखना होगा यह कि नीतीश कुमार से कोई दिक्कत नहीं बताने वाले Upendra Kushwaha के इस बयान के बाद अब आगे नीतीश और Upendra Kushwaha या एनडीए के बीच में क्या नई खिचड़ी पकती है।